Hello guys, welcome to our YouTube channel study with aim. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे top 20 Uttarakhand one liner questions जो आपके उत्तराखंड पुलिस, patwari, लेखपाल, बंदी रक्षक, LDC and other one day exam के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये हमारा Uttarakhand one liner questions part 12 है। इससे पहले 11 पार्ट भी हमारे YouTube channel studywithaim पर अपलोड कर दिए गए हैं, आप उन वीडियोस को भी ज़रूर देख लें, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं उन उन वीडियोस में। वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel studywithaim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें और बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। अराउंड 3.9 के यहाँ पे सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं। सुबह 10 बजे और शाम 8 बजे यहाँ पे क्विज़ का आयोजन भी कराया जाता है। इसके अलावा अदर इम्पोर्टेंट अपडेट्स पीडीएफ्स हम यहीं पे शेयर करते हैं। लिंक आपको इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बढ़ते हैं अपनी वीडियो की ओर। इस सीरीज़ का पहला क्वेश्चन है, गढ़वाल नवयुवक सम्मेलन नामक संगठन की स्थापना कहाँ हुई? इस संगठन की स्थापना श्रीनगर में हुई। अगर पूछा जाता है कि कब हुई तो 1921 में श्रीनगर में गढ़वाल नवयुवक सम्मेलन नामक संगठन की स्थापना हुई। अगला क्वेश्चन है, कोटद्वार में स्थित मुकुंदी लाल के घर को किस नाम से जाना जाता है? ये जाना जाता है भारती भवन नाम से। भारती भवन जो एक पक्षियों व फूलों का संग्रहालय है। मुकुंदी लाल का जन्म की बात करें तो इनका जन्म अठारह सौ पिचासी ईस्वी में चमोली जिले में हुआ था। 1938 में नरेंद्र शाह ने मुकुंदी लाल को टिहरी राज्य हाई कोर्ट का न्यायाधीश नियुक्त किया। 1922 में लैंसडाउन से तरुण कुमाऊं मासिक पत्रिका का इन्होंने संपादन किया। अगला क्वेश्चन है, टिहरी राज्य प्रजामंडल की स्थापना हुई। टिहरी राज्य प्रजामंडल की स्थापना 23 जनवरी उन्नीस सौ उनचालीस को होती है। टिहरी राजशाही के विरुद्ध टिहरी राज्य प्रजामंडल की स्थापना हुई। अगला क्वेश्चन देखिए, बद्रीनाथ में 8 से 9 रिएक्टर का भूकंप किस वर्ष आया? बद्रीनाथ में 8 से 9 रिएक्टर स्केल का भूकंप 1803 में आया और ये राज्य का सबसे बड़ा भूकंप था। अगला क्वेश्चन है, तेरह सौ अट्ठानबे में तैमूर लंग ने किस दर्रे से देहरादून में प्रवेश किया? तैमूर लंग ने तेरह सौ अट्ठानबे में देहरादून में मोहल्ड दर्रे से प्रवेश किया। मोहंड दर्रा। अगला क्वेश्चन है, किस जनजाति के लोग झूम विधि से खेती करते हैं? झूम विधि से खेती करते हैं राजी जनजाति के लोग। राजी जनजाति को बनरौत या जंगल का राजा कहा जाता है। राज्य की सबसे कम आबादी वाली जनजाति राजी जनजाति है। इनके आवासों को रौत्यूड़ा कहा जाता है। रौत्यूड़ा इनके आवासों को कहा जाता है और इनकी भाषा को मुंडा कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, ग्यारह ग्यारहवां भूमि बंदोबस्त किसके नेतृत्व में हुआ? ग्यारहवां भूमि बंदोबस्त हुआ इबटसन के नेतृत्व में। इबटसन के नेतृत्व में ग्यारह भूमि बंदोबस्त हुआ। गढ़वाल में 1928 में ग्यारह भूमि, ग्यारहवां भूमि बंदोबस्त हुआ 1928 में। यह भूमि बंदोबस्त जो है ब्रिटिश काल का अंतिम बंदोबस्त था। अगला क्वेश्चन है, ब्रिटिश कुमाऊं में पहला मुंसिफ कब नियुक्ति किया गया? ब्रिटिश कुमाऊं में पहला मुंसिफ नियुक्ति किया गया उन्नीस सौ उनतीस में। अगला क्वेश्चन है, गढ़वाल क्षेत्र में प्रथम जाति आधारित संस्था कौन सी है? गढ़वाल क्षेत्र में प्रथम जाति आधारित संस्था है सरोला सभा। सरोला सभा। इसकी स्थापना तारादत्त गैरोला ने की। तारादत्त गैरोला का जन्म 1875 ईस्वी को टिहरी जिले में हुआ। इन्होंने 1901 में गढ़वाल हितकारिणी सभा की स्थापना की। 1917 में इन्हें राय बहादुर की उपाधि दी गई। कुमाऊं कुमाऊं परिषद के दूसरे अधिवेशन की अध्यक्षता भी तारादत्त गैरोला ने की और कुमाऊं परिषद का दूसरा अधिवेशन जो है ये 1918 ईस्वी में हल्द्वानी में हुआ था। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड का इतिहास कितने कालखंडों में विभक्त है? उत्तराखंड के इतिहास को तीन कालखंडों में विभक्त किया गया है, प्रागैतिहासिक काल, आदि ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल। अगला क्वेश्चन है, राज्य की पहली महिला फिल्म निर्देशिका हैं। राज्य की पहली फिल्म निर्देशिका शालिनी शाह हैं।
शालिनी शाह। अगला क्वेश्चन है, दर्पण अक्षांश नामक पुस्तक किसकी है? दर्पण अक्षांश नामक पुस्तक नैन सिंह रावत की है। नैन सिंह रावत ये उत्तराखंड के प्रथम सर्वेयर थे जिनका संबंध मुंशियारी से था। अगला क्वेश्चन है, दलितों को 1911 में शिल्पकार नाम दिलाने में किसका प्रमुख योगदान रहा? दलितों को 1911 में शिल्पकार नाम दिलाने का योगदान हरिप्रसाद टमटा का रहा। हरिप्रसाद टमटा ये एक दलित सुधारक थे, हरिप्रसाद टमटा। अगला क्वेश्चन है, पहली भारतीय महिला जिसे अंतर्राष्ट्रीय जूडो के लिए रेफरी चुना गया, ये है सुश्री मीनू। सुश्री मीनू। अगला क्वेश्चन है, नमामि गंगे अभियान की शुरुआत कब हुई? नमामि गंगे अभियान की शुरुआत 7 जुलाई 2016 को हुई। नमामि गंगे योजना के तहत भागीरथी, अलकनंदा, गंगा व मंदाकिनी नदियों को शामिल किया गया। इस योजना के तहत ऋषिकेश व देहरादून में जैव विविधता पार्क बनाए जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, कालू सिंह मेहरा को गुप्त संगठन चलाने के लिए किसने आमंत्रित किया? वाजिद अली ने कालू सिंह मेहरा को आमंत्रित किया। वाजिद अली। वाजिद अली अवध के नायब थे। कालू सिंह मेहरा की बात करें तो कालू सिंह मेहरा का जन्म 1831 में चंपावत के बिसुंग नामक गांव में हुआ था और ये उत्तराखंड के प्रथम स्वतंत्रता सेनानी थे। इन्होंने अठारह सौ सत्तावन में प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के दौरान क्रांतिवीर नामक गुप्त संगठन चलाया था। अगला क्वेश्चन है, यहाँ पे कंडाली मिसप्रिंट हुआ है, कांदली होना चाहिए, कांदली। कांदली के फूल कितने वर्ष में एक बार खिलता है? कांदली का जो फूल होता है ये 12 वर्षों में एक बार खिलता है, 12 वर्ष में, और ये पिथौरागढ़ जनपद में खिलता है। पिथौरागढ़ जनपद की अगर बात करें तो पिथौरागढ़ जनपद को 24 फरवरी 1960 को अल्मोड़ा से अलग करके जिला बनाया गया। सर्वप्रथम पिथौरागढ़ में खस राजवंश ने शासन किया। खसों को पिथौरागढ़ में किले या कोट निर्माण का श्रेय दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है, कॉर्बेट नेशनल पार्क में स्पेशल टाइगर प्रोटेक्शन फोर्स का गठन कब हुआ? ये हुआ 2013 में। कॉर्बेट नेशनल पार्क देश व एशिया का पहला नेशनल पार्क है। इस पार्क का गठन 1936 ईस्वी में हेली नेशनल पार्क के नाम से हुआ। स्वतंत्रता के बाद कॉर्बेट नेशनल पार्क का नाम रामगंगा नेशनल पार्क रखा गया और उन्नीस सौ सत्तावन में इसका नाम कॉर्बेट नेशनल पार्क रखा गया। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में साहित्य दिवस किसकी पुण्यतिथि पर मनाया जाता है? साहित्य दिवस मनाया जाता है हरिदत्त शैलेश की पुण्यतिथि पर। हरिदत्त शैलेश। हरिदत्त शैलेश का जन्म 19 सितंबर को हुआ था। 19 सितंबर 1926 को हुआ था। इसी दिन 19 सितंबर को इनकी पुण्यतिथि को साहित्य दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, पर नेहरू पर्वतारोहण संस्थान के प्रथम प्रधानाचार्य कौन थे? नेहरू पर्वतारोहण संस्थान के प्रथम प्रधानाचार्य ब्रिगेडियर ज्ञान सिंह थे। ब्रिगेडियर ज्ञान सिंह। नेहरू पर्वतारोहण संस्थान की स्थापना 14 नवंबर 1965 में उत्तरकाशी जिले में हुई। ओके गाइस, आज की वीडियो में इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड हमारे YouTube channel studywithaim को सब्सक्राइब जरूर कर लें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि आज आपको इसमें से कितने क्वेश्चन आए, कितना आपका स्कोर रहा। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।